I hope you are all fine. आज की वीडियो में आपको बताऊंगी कि हम किस तरह से Wide Hemming Foot को इजीली यूज़ कर सकते हैं, किन चीज़ों का ध्यान रखना है, दरमियान में थ्रेड टूट जाए तो दोबारा से एडजस्ट किस तरह से करना है। वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग है, कंप्लीट देखिएगा। ये है मेरे पास फुट, इस तरह से मैंने ये एक ही बाई के इसमें मुख्तलिफ साइजेस होते हैं, जो मेरे पास है फोर बाई एट का है। अगर इसको गौर से देखें, इसमें इस तरह से ट्विस्ट किया हुआ है, टर्न किया हुआ, इसमें फैब्रिक जो है वो हमारा ट्विस्ट होके जाता है और आराम से एजेस जो हैं वो हमारे जो है वो हिम होते जाते हैं और स्टिचेस होते जाते हैं। और सबसे फास्टेस्ट है ये फुट। इसमें यहाँ पे स्क्रू दिया हुआ है, इससे हमने एडजस्टमेंट करनी होती है कि हमारी स्टिचेस जो है वो फुट के जो है सेंटर में आ या साइड पे है, वो उसके लिए होता है लेंथ विड्थ के लिए। ठीक है जी। अब हमने इसमें फैब्रिक को डालना किस तरह से, पहले मैं आपको बता देती हूँ। आपने फैब्रिक को फोर पॉइंट ऐसे फोल्ड किया, यहाँ पे ट्विस्ट आ रहा है, इस तरह से ट्विस्ट करना है, थोड़ा सा आगे पीछे करना है और स्टिच करते रहना है। That's it. है ना आसान, बहुत आसान है। जिन चीज़ों का ध्यान रखना है ना वो आगे फर्दर जाके आपको मैं बताऊंगी, कंप्लीट देखिएगा। आपको मैं बेडशीट पे स्टिच करके भी दिखाऊंगी कि ये फुट किस तरह से यूज़ होगा। इसको लगाना बहुत आसान है। नॉर्मल फुट को हटा देते हैं, जैसे हम नॉर्मल फुट को यूज़ करते हैं वैसे ब्रदर, सिंगर, जनोम, जो कि जो इस तरह की जितनी मशीन्स हैं सब में ये फुट ईजिली लग सकता है। जब भी इस तरह के फुट यूज़ करने हो, नीचे पीछे पहले हार्ड कोई फैब्रिक या चेपी रख के स्टिच कर लिया करें, फिर जाकर स्टार्ट किया करें। टेंशन फोर पे है, यहाँ पे फिलहाल नीडल मेरी सेंटर में है, स्टिच लेंथ थ्री पे रख रही हूँ। अब आपने गौर से देखना है कि मैंने फैब्रिक को एडजस्ट किस तरह से करना है। यहाँ पे रॉन्ग साइड ऊपर आएगी, जो सही साइड होगी ना राइट साइड वो नीचे आएगी। अब हमने क्या करना है, कनी वाली साइड को भी फोल्ड कर सकते हैं, लेकिन मैं दूसरा करके दिखा रही हूँ ताकि समझ आए। आपने यहाँ पे फोर पॉइंट, क्योंकि हाफ इंच की फोल्डिंग का है तो फोर पॉइंट एनफ होगा। फोल्ड करके हाथ से पाँच इंच तक और that's it. अब आपने क्या करना है, जो फोल्ड किया हुआ हिस्सा है ना फुट में डालना है, ट्विस्ट आ रहा है, ट्विस्ट करना है एंड that's it. Back करके थोड़ा सा आगे की तरफ लेके जाएंगे, आराम से एडजस्ट हो जाएगा। आप कोई भी अपने नोकीली चीज़ अपने यहाँ पे नीडल ले सकते हैं, कुछ भी अपने फुट के नीचे से रख देना है इजीली। इसके बाद आपने एक दो स्टिच बहुत आराम से लेनी है ताकि हमारी मशीन स्टक ना हो। अक्सर कहते हैं ना कि इस तरह के फुट यूज़ करें स्टक होगा तो नहीं होगा। फिर हमने तीन चार स्टिच लेने के बाद इसको हमने रिवर्स करके स्टार्ट कर देना है। अब एक पॉइंट आपको बताती हूँ, इधर के ऊपर होगा तो आपकी फिनिशिंग अच्छी नहीं आएगी चादर की जो कोई भी फोल्डिंग करें। ये जो हुक दिया हुआ है इसके अंदर से भी हमने जो फोल्ड किया हुआ कपड़ा था उधर से भी लाजमी गुजारना है। इससे क्या होगा, हमारी यूनिफॉर्म बिल्कुल एज जो होंगे वो हमारे हेम होंगे और बहुत नीट आएगा। अक्सर जो हमारे जो हो गए टेबल्स कवर्स हो गए, बेड शीट्स हो गई, उनको फोल्डिंग करनी हो हमें पहले प्रेस करना पड़ता है। प्रेस करने के बाद फर्दर हमें स्टिच करनी पड़ती है। बाज़ दफ़ा हमारे स्टिचेस सीधी नहीं आती, टेढ़ी मेढ़ी होती हैं। इस फुट का बेनिफिट ये है कि बहुत सीक्वेंस में नीट आएंगे। अब आपने सिलाई को देखना है कि सिलाई थोड़ी सी मुझे इधर लग रही है, मैं चाह रही हूँ कि स्टिचिंग मेरी बिल्कुल एज जहाँ पे फोल्ड हो रहा है वहाँ पे आए। तो इसके लिए हमने अपने नीडल की पोजीशन जहाँ पे चेंज हो सकते चेंज कर देंगे। फोर फाइव पे करेंगे तो नीडल की डायरेक्शन आपकी राइट साइड पे जाएगी, तो वो स्टिचिंग और भी इधर होगी। तो मैं टू पे के ले आऊँगी तो बिल्कुल एज जहाँ पे जा रहा है ना उसके अकॉर्डिंग हमने इसको एडजस्ट कर देना है। हो गई। इसके बाद अगर आप इस तरह से रख के फोल्डिंग करेंगे तो क्या होगा कि आपका जो है वो इक्वल नहीं आएगा। आपने किस तरह से करना है, जो हमने फोर पॉइंट स्टार्ट में फोल्ड किए थे वो फोल्ड करके फैब्रिक को इस तरह से थामना है। इससे बहुत नीट, बहुत यूनिफॉर्म स्ट्रेट आपकी सिलाई आएगी बगैर किसी आपकी एफर्ट के। जो आप अपनी चादर की फोल्डिंग फाइव से सेवन मिनट्स में करती थी, इस फुट से आप जस्ट टू मिनट्स में कर देंगी, है ना फ़ायदा। अब एंडिंग पॉइंट पे क्या आएगा, अगर आपको थोड़ी सी फोल्डिंग आगे आ रही है, नीडल ले लें, स्क्रू ड्राइवर से थोड़ा सा पीछे करना है, आगे आराम से आराम से मशीन चलानी है और रिवर्स कर देना है, पुख्ता हो जाएगी। और आपको मैं करीब से इसकी स्टिचिंग भी दिखा देती हूँ कि आपका दिल भी खुश हो जाएगा। ठीक है, अक्सर जिनको मेरी तरह हेमिंग करने में बड़ा मसला होता है ना, चादर को क्या मसला है, इक्वल नहीं आती, बार बार उधेड़ना पड़ेगा, तो बेहतरीन है ये फुट। ये देखें, करीब से दिखा रही हूँ, स्टिचिंग भी देख लें और कितनी नीट्स आई हैं और हेमिंग कितनी अच्छी हुई है, स्टिचिंग कितनी नीट आई है। इसमें मुख्तलिफ साइजेस हैं, इसमें four by eight, six by eight, eight by eight का मतलब कि एक इंच, पौना इंच और हाफ इंच की फोल्डिंग होती है। जो मैं यूज़ कर रही हूँ इसमें हाफ इंच की फोल्डिंग आ रही है। अक्सर हम देखें ना अपनी टेबल पे और उस पर उतनी ही आती है। अब आपको मैं बेडशीट पे भी करके दिखाऊंगी। अक्सर कहेंगे ना जहाँ स्मॉल फैब्रिक पे कर लें तो ईजी होता है, बेडशीट पे भी करके दिखा रही हूँ जो सबसे बड़ा मुश्किल टास्क होता है नॉर्मल लेडीज़ के लिए। आपने फोर पॉइंट फोल्ड किया, नॉर्मल फोल्ड करने के बाद आपने वही अपने फुट में से गुजारना है, हो गया, ट्विस्ट करना है। ट्विस्ट करने के बाद आपने क्या करना है, अपनी चादर को फुट के नीचे से गुजारना है, थोड़ा सा आगे तक ले आएंगे ताकि वो एक सीक्वेंस में आ जाएगी हमारी हेमिंग। उसके बाद हम इसको थोड़ा सा बैक करेंगे, करीब से दिखा रही हूँ ताकि बिगनर्स को कोई डाउट रहे ही ना। अब आपने फोर पॉइंट्स थोड़ा सा बिल्कुल स्टार्ट में आप रिवर्स कर देते हैं तो स्ट्रक होता है, एक दो पॉइंट दो तीन आराम से ले लें स्टिचेस, फिर आपने रिवर्स कर दिया। रिवर्स करने के बाद that's it. अब आराम से फोल्ड करते जाएं, स्ट्रेट रखते जाएं, बिल्कुल इक्वल्स आएंगी। और ये मैं आपको अक्सर वो कहते हैं ना, जो फोल्डिंग वाली साइड से तो वैसे ही इक्वल आ जाती है, जो दूसरी विड्थ वाली साइड होती है ना वो टेढ़ी मेढ़ी होती है। अब आपको मैं सिलाई लगा के भी दिखाऊंगी, बिल्कुल टेढ़ी मेढ़ी नहीं आएगी। अब आपने इसको एडजस्ट करना है, अपनी नीडल पोजीशंस को कहाँ पे आना है तो आप इसको एडजस्ट कर सकते हैं। हो गया। अब आपको बताऊंगी अगर आपको स्टिचिंग इस तरह से करते हुए थ्रेड टूट जाए, वो मैं कट करके दिखा रही हूँ, अगर टूट जाए तो आपने कौन सी मिस्टेक नहीं करनी, अब ये देख लें। आपने क्या करना है, थ्रेड टूट गया, आपने अब अपनी जो फोल्डिंग की हुई चादर उसको निकालना है बाहर, नीचे से थ्रेड को प्रॉपरली कट करना है। फिर दोबारा से हमने अपनी चादर को चार पाँच इंच आगे आके ना हमने सेम वैसे ही अपने इस फुट में एडजस्ट करना है जैसे कि पहले। अच्छा, इसको दोबारा इस तरह से एडजस्ट करने का पता है बेनिफिट क्या होगा, अगर वो थ्रेड टूटा है थोड़ा सा बैक करके मैं स्टार्ट करती तो पीछे गुच्छे जो थोड़े से जमा हो जाते हैं ना थ्रेड्स के चार पांच, वो कितने बुरे लगते हैं, बुरे लगते हैं ना, तो इसलिए हम इसको दोबारा से देखें एडजस्ट हो गया, आराम से एडजस्ट हो जाएगा। आगे आके ना फिर हम इसको पीछे की तरफ ले जाएंगे, जहाँ से हमारा थ्रेड टूटता था एग्जैक्ट वहीं पर रखेंगे। और एक चीज़ का ध्यान रखना है, जब आप एक नीडल्स को नीचे लेके आएंगे एग्जैक्ट सेम स्टिच के ऊपर लेके आना है। ये देखिए आराम से आ रहा है, कंफर्म हो गया, आगे पीछे हो रहा है हमारा फैब्रिक। अब हमने नीडल्स को स्लोली स्लोली उसी डायरेक्शन में ही रखना है जहाँ पे हमारी पहली स्टिच आई थी। और इसके बाद थ्रेड को हमने फुट के नीचे ले जाना है। अगर वो आगे रहेगा तो स्टिच हमारा थ्रेड नीचे की तरफ चला जाएगा, फिर वही धागे इकट्ठे हो जाएंगे जो हमें नहीं चाहिए। बाकी तो आपको पता ही है, बहुत आसान है। और ये मैंने टाइम देख के किया था, एक अगर आप चादर की फोल्डिंग करें डेढ़ मिनट में आपकी आराम से हो जाएगी, स्पीड के साथ भी करें तो कोई मसला भी नहीं होगा। अब हो जाएगा ना आपका काम मिनटों में, सेकंड्स में फटाफट से हो जाएगा, कोई टास्क भी नहीं रहेगा। और फुट्स और टूल्स होते ही इसलिए हैं कि हमारा काम फटाफट से क्विकली हो जाए और हमें काफ़ी ज़्यादा सहूलत हो जाए। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना मत भूलिएगा। मज़ीद आप क्या चाह रहे हैं कि मैं किस बारे में वीडियोस बनाऊं वो भी कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। एक और चीज़ आप स्टिचिंग को देख लें, बैक साइड से कितनी नीट आ रही है, आपको मैं दिखा रही हूँ। और दूसरी बात, आप जब भी स्टिच करें तो मेक श्योर कीजिएगा आपकी जब फोल्ड कर रहे होंगे ना, लाइन्स आ रही हैं तो लाइन्स के साथ लाइन्स मिलनी चाहिए। इसका मतलब है कि आपकी जो भी स्टिचिंग कर रहे हैं वो ठीक आ रही है। अक्सर कहते हैं ना कि उरेब आ जाती है, तो वो उरेब आपकी बिल्कुल भी नहीं आएगी। ये देखिए अब एंडिंग पॉइंट पे जा रही हूँ तो मैंने कहा आपको ये भी दिखा दूँ, इस साइड की डायरेक्शन से दिखा रही हूँ। कपड़े को हल्का सा पीछे से खींचना है, आगे से किस तरह से मैंने फोल्ड करके रखा हुआ है और वो किस तरह से फोल्ड हो के आराम से मशीन के साथ स्टिच होता हुआ जा रहा है। अब एंडिंग पॉइंट आ रहा है, अब ये भी देख लेंगे कितनी आराम से रिवर्स कर देंगे, कोई स्टक नहीं हुई, बहुत अच्छा बहुत नीट हमारी बेड शीट पे भी अब हम आराम से हेमिंग कर सकते हैं। हो गई ना हमारी हेमिंग। कैसी लगी वीडियो? अच्छी लगी हो तो लाइक करना मत भूलिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, बाकी भी इससे फ़ायदा उठाएं। अब ये जो हमारा एक्स्ट्रा था इसको बैक पे करके हमने नॉट लगा देनी है ताकि ये पुख्ता हो जाए। ठीक है जी, तो ये है थी overall look final. I hope आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिला होगा।